हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपको क्लास फिफ्थ की साइंस के चैप्टर टू का अगला टॉपिक पढ़ाएंगे। पिछले टॉपिक में हमने जॉइंट्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने दो जॉइंट्स के बारे में पढ़ा था, हिंज जॉइंट्स और बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स। अब हम पढ़ेंगे pivot joints. It is found between the skull and the neck. ये जॉइंट जो होती है, ये जोड़ जो होता है वो स्कल और निक के बीच में फाउंड होता है, पाया जाता है, बनता है। It allow you to turn your head from side to side. ये जॉइंट जो होता है वो हमारे हेड को, हमारे सिर को टर्न करने में, घूमने में, साइड टू साइड यानी लेफ्ट से राइट में घूमने में, देखने में हमारी हेल्प करता है। अगला है gliding joints. These joints are found between small bones that are held together by ligaments. ये जॉइंट जो होता है वो स्मॉल बोन्स के बीच में, छोटी-छोटी हड्डियों के बीच में बनता है, जो लिगामेंट्स द्वारा पकड़ बना के रखता है। The bones in wrist and ankles move by gliding against each other. The bones in wrist, जो बोन्स हमारी व्रिस्ट यानी कलाई एंड एंकल्स और एड़ी की बोन्स जो होती हैं, <clears throat> कलाई और एंकल में हड्डियाँ एक दूसरे के खिलाफ ग्लाइडिंग द्वारा चलती हैं। They are also called the saddle joints, इसे हम सैडल जॉइंट्स भी कहते हैं। लिगामेंट्स क्या होता है? Ligaments, a ligament is the fibrous connective tissue that connect bone to other bones. Ligament जो होता है एक रेशेदार संयोजी ऊतक होता है जो हमारे बोन्स को बोन्स से जोड़ता है, यानी जो बोन्स टू बोन्स को जोड़ने का काम जो होता है हमारा लिगामेंट करता है। अगला टॉपिक है मसल्स। मसल्स क्या होती है? मांसपेशियाँ। The muscles pull the bones and produce movement. Muscles जो होती हैं वो बोन्स को खींचती हैं और उनमें प्रोड्यूस करती हैं, मूवमेंट को उत्पन्न करती हैं। These are attach to the bones by touch cord like things called tendons. ये जो होती हैं हमारे बोन्स से अटैच्ड होती हैं, कॉर्ड लाइक थिंग्स होती है, कड़े तार के जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे हम टेंडन्स कहते हैं। टेंडन्स क्या होता है, क्या काम करता है? A strong thin part inside your body that joins a muscles to a bones. एक मजबूत पतला पार्ट्स होता है हमारी बॉडी के अंदर जो हमारी मसल्स को बोन से जोड़ता है, यानी लिगामेंट्स जो होता है वो बोन्स को बोन से जोड़ता है और टेंडन्स जो होता है वो मसल्स को हमारी बोन्स से जोड़ता है, यानी मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने का काम करता है। आगे देखते हैं। When a muscles attach to a bones contract, जब हमारी मसल्स बोन से अटैच्ड होती है, बोन से जुड़ती है तो कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट में सिकुड़ना, सिकुड़ जाती है। It pull the bones and make it move, वो बोन्स को पुल करती है, खींचती है और उसमें मूव करने, मूव उत्पन्न करती है, यानी स्थानांतरित करती है चलने में, घूमने में।
बट लेकिन it can not push the bone back in the other direction, लेकिन वही बोन्स जो होती है वो बैक अदर डायरेक्शन में हमें वापस पुश नहीं करती है, धकेलती नहीं है। Another muscles has do to do this, दूसरी मसल्स जो होती है वो ऐसा करती हैं, यानी कि वो केवल एक जो मसल्स होती है खींचने, कॉन्टैक्ट करने का काम करती है, और अदर मसल्स जो होती है वो उसे डिफरेंट डायरेक्शन में पुश करती हैं, धकेलती हैं। In other words, other words में हम कह सकते हैं, दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, जैसे muscles work in pair, muscles जो होती है हमारी वो पेयर्स में काम करती हैं, जोड़े में। वन पुल अ बोन्स, एक बोन्स को पुल करती है, एक बोन्स को खींचती है इन वन डायरेक्शन, एक दिशा में, while the other pull the bone in the opposite direction में, और दूसरी जो बोन्स होती हैं वो बोन्स को पुल करती हैं डिफरेंट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, दूसरे डायरेक्शन में उसे पुल करती है। When one of a pair of muscles, जब एक पेयर मसल्स हमारी कॉन्टैक्ट होती है तो द अदर रिलैक्स, तो दूसरी रिलैक्स होती है। लुक एट दिस फिगर, जैसे ये देखिए, this muscles contract to pull up the forearm, forearm से ये मसल जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट हुई है और इधर की ये रिलैक्स हुई है। दूसरे फिगर्स में इधर ये दिस मसल्स इज रिलैक्स, जब हम अपनी आर्म्स को मोड़ते हैं तब ऊपर का कॉन्ट्रैक्ट होती है, नीचे रिलैक्स। अब फोर आर्म्स को जब हम फैलाते हैं, अपने हाथ को जब हम फैलाते हैं तो ऊपर की जो होती है रिलैक्स होती है, नीचे की कॉन्ट्रैक्ट होती है, यानी सिकुड़ती हैं, ऊपर रिलैक्स होती हैं। जितने भी टॉपिक हमने बताए हैं, यानी कि लिगामेंट्स और टेंडन्स के क्या कार्य हैं, उनको आप लिखेंगे और याद करेंगे।